पहली कॉलर है कुरुशेत्र से सुधा जी स्वागत है आपका हालो हमारे मसीह हमारी प्यारी सी बेटी बोल रही है मेटा हाँ जी मैं मेरी आवाज आ रही है आपके आवाज अच्छा अच्छा ठीक है हमारी प्यारी सी बेटी और हमारे मसीह आप दोनों का हमारा वन थालजन वन टाइम सालाम. आदाब. सर एक मेरी बहुत प्यारी दोस्त है, मेरी आज इन से काफी टाइम बाद बाद भी गए है. उनकी तबे तुडिये नासाज रहती है. उनको सर्वाइकल है, शुगर भी है, कैसी कहने बहुत बनती है. पेट एक वर में साफ लेता है, दो तिन वार कारीख होना पड़ता है. तो उन सर्वाइकल के लिए तो आपकी चारो एक्ससाज बता रहेती हैं उनको है, और शुगर के लिए आपको बताते हैं जामून का घुन. तो दो और वो, और एक नमक जदून जिससे जो है ना, कोई साइड एफेक्ट ना हो, और पेट वारा दून का ठीफ हो जाएगा उससे, उनके साथ 6 चीजों का सफूदू या 4 चीज वाला जो आज आज आप बता रहे थे, तो यह पता यह क्या, उनको उन्होंने कहा कि मेरे हो, क्योंकि माइगरेंज जो होता है तो उनके लिए तो मदले स्पेश्वल्स होती है मैडिसंस, और आम नार्मल मैडिसंस से आपको आराम नहीं आएगा, जी, सभी का, तो यह सब ठीक है क्या, और दूसरा से अलकल सर मैंने परस अपनी पोती के लिए आप से पूछा था थ हुआ है, तो मैंने का वीटा ही, हम अगलों कितना कहलने के अपते दादी मैंने कराए नहीं मेरा तो बारा, तीरा, साड़े, तीरा तक रहता है मेरा तो कभी कम होग भी नहीं है इस तक बच्छमन से भी, तो और क्या वजह हो सकती है, या द्वारा टेस्ट कराएं उसका ही, इसकीन के रोगों में, जहां भी ऐसे स्पोर्स हो जाए या और कोई स्किन का रोग है तो ज्यादा अच्छा आपको पता है जो नुस्वा काम करता है वो है अलसी और नमक जेतून का नुस्वा तो यह ले आदी से एक चम्मा चल सी और नमक से तून एक चुटकी जरूरत पड़ेते हैं दो चुटकी भी ले सकते हैं दिन में एक बार या दो बार तो यह स्पोर्स ठीक हो जाना चाहिए और एजबी करा लिया तो अच्छा है शक था मुझे कि कम हो सकता है एक तो यह दूसरा जो आपकी फ्रेंड को आपने सर्वाइकल की एक्सरसाइज बाकाइदा बता दीजे चाहें तो अपनी वीडियो बनाकर उनको भेज़ दीजे और मिलती हैं तो बाकाइदा अपने सामने कराईए और उन्से कहिए कि दस पंदरा दिन तो लगातार करें फिर उसके बाद इतना फाइदा नजर आ जाता है कोई आदमी खुद ही करने लगता है इस एक्सरसाइज का यही एक नियम है कि जब फाइदा नजर आने लगता तो साथ चीजों का सफूब देना और यानि सौट यह जो मैंने साथ चीजों का बताता हूं उसमें अलसी भी शामिल करता हूं सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेथी और अलसी तो हजम में अगर परिशानी है तो अलसी और सौट मिलके बहुत अच्छा हाजमा करती है और गैस पास करती है, अच्छा होना मुंकिन है 36 गड़ से हैं सरूज जी स्वागत है आपका जी नमस्कार अदाब जैहिन स्वागत आपका मैं दो मैना पास दिन हो रहे आपके हां के ताला गुन खा दी हूँ वैसे तो मुझे बहुत आराम है यह रहना उसीदा अलाहां की पर नी होता था उसमे ना मेरे ठीफ हो गया हो काफी आराम है कमा ड़ भी चलागे बाद भूसनों का दल जा किरी चर्थे उतरते वापका और मेरे ना इस दे हांपका अंगुथा है कर मतांदी चाहनली आपको पर में सब्हाई थी इसमें मेरे मास चड़ गया है इतना पासुष है मैं आता मी जगा सकती लोता वापके पानी मी उता सकती और इसको क्या वो गहनों पाटिक्ट्र पास गड़े थे तरह में मास अंगुथे की नस पे नस चड़ दे हैं पैर के अंगुथे की अगर चाहें तो उन डॉक्टर से और भी दवाई ले सकते हैं जिनकी दवा देने से अंगुथे में फायदा था और ये नुसका न छोड़े हैं क्योंगे इससे आपको पिछट्ट्र 70% फायदा हो चुका या उससे भी ज्यादा तो ये दवा धीरे धीरे आपको आलूम है काम करती है गौंसिया धीरे धीरे काम करता है और फौरी तोर पर फायदा के लिए आप कोई भी दवा इसके साथ इस्तमाल कर सकते हैं आपको बहुत जल्दी पूरा ठीक होना आपका खना उसे है आपरीन स्वागत है आपका आले कुमि वाले कमसला मां हम ठीक है आप कैसी हैं हम ठीक हैं आपके सिह तो जैसे हमने आप बताया था कि हमें ये दिक्कते हैं वो तो पता है आपको कि परसे बताना पड़ेगा ये उác आप तो याद नहीं मुझे सब्क्राइब परदा, यह परदा क्या है, हम भी यही जानना चाहती है, और शम्मज में चाहती है, तब हमें आपकी दावा करें familiar है, गावी हम भी जानना चाहती है, जिसनी दिक्ट ही, हमने आपको तब बता दी हैं पर्दा के बारे में मुझे बिल्कुल याद नहीं पर्दे का क्या सवाल है आपका यह नहीं अपनी परिशानी ज़रा एक बर दुबारा बता देंगी जैसे हमको नजला है तो नजले के लिए हम साप इसामनाब का नुस्का ले रहा है और पैर बहुत सुन हो जाते सर्वाइकल में तो सर्वाइकल है तो सर्वाइकल के लिए तो हकिन साप की एक सासाइश कर रहा है है मेरे पैर बंब सुन फून हो जाते बैटें बैठें उसके लिए रहा है उसमें गून से ले रहा है उसमें देरणze वाइदा होता है उसमें कोई बात नहीं है और BP जासे मेरा भी नवमबर बढ़ जाता है तो पहले नहीं पड़ता था अब फोड़ी से दिक्कत होगी बढ़ने लगा तो हम बीपी के लिए नमक जैतून, सोडा ले रहा है और एक टैम अल्सी के सादे है तो फोड़ी दिक्कत है तो एक टैम मेति के सादे है और हमारी मैम एज 29 है ठीक मैम एज भी हम जादे है तो और ये नमक जैते हैं जाजून का सिर्के का भी हमने निम्भू और क्या बोलते हैं अज्जक लसुन वाला बनाया है तो एक टैम भी ले लेते हैं तिन चम मजीन में इस इतना ले रहा है मैं जी पता नहीं मैंने क्यों कहा था परदे के बारे मैं मुझे याद निरा दरसल इतने सवालात आते हैं और देखिए अगर फाइदा जारी हो गया काफी दिन से आप जुड़े हो गया है तो फाइदा शुरू हो गया है तो ये मुम्किन है कि देर से फाइदा हो लेकिन अगर बिल्कुल भी फाइदा नहीं है तो फिर ये दवाइं लेने से को और बद परेजी भी हो जाती कभी कभी, कभी कभी की तो कोई बात नहीं लेकिन मस्तकिल नहीं और आप तो बहुत अच्छे वीवर्स हैं, आप फिड़ फैसला कर सकते हैं आपको कितना फाइदा है, और कितनी दवा और लेनी चाहिए लेनी चाहिए, और या नहीं और बस जुड़े रही है, मश्वरा लेते रही है बस मश्वरा दे सकते हैं फाइदा अलबा के हाथ में हैं, उससे मदद मागनी हैं उपर वाले से मदद मागें और फाइदा उठाएं दिली से हैं दयाबती जी, स्वागत है आपका, नमस्कार मैम, नमस्कार मैम, नमस्कार भाई साथ, अदाब जहीं, स्वागत आपका, थैंक यू, भाई साथ, शाल जावे ती बहुत त्यारी लग रहे, बहुत सुन्दर लग रहे, शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया मैम, और भाईसाब बेटिया तो वैसे भी त्यारी होगतिया है बहुत क्योंकि दिल को छूप दापती है बेटिया और पोर सिल्जाms तयश्ञ। वैसे भी सुंदर है तो सुंदर तो लगे लगेजी। और हमारा तो इतना जुड़ा हो गया ना सेल जवेटी से कि बहुत ज़ादा और बाई साब मेरे दो कोस्टन भी है एक कि मेरा ये नौपी है इसके अंदर छोटे-छोटे फाले से होगे मतलब गड़े में टॉंसन बोन से होगे टॉंसर अच्छा कितना बच्चे की उमर है आठ साल है और बाई साब ये भी बात सही है कि हमारा तो शरीर ऐसा है ना हम तो पानी पिते है ना हम उससे भी मोटे हो जाकते हैं कितना भी कंट्रोल कर ले खूबद रख नसन सबजी में डाल का खाते हैं सब कुछ करते हैं और एक कर दिटर्न का रहे कर दो पानी बोटल में नमक जतून डाल दिया और वो नाती से खुल जाथा उसका की बोटल में और भी डाल दिया तो ये सब्रवाधि आपने की जतून अजय वह तो पिछान लेता है और बेटी नहीं पिछान पाई और वहा किसी ओफिसर न पी लिया वो पानी मतलब रख था उसके पास बैंक में तो उसने फिर संडे को फोन करकर पुछा कि आपके पानी मैं खारा पानी पीने से ना मेरे पेट में कुछ तकलीफ थी तो वो दू अभी करके और पानी वा ऐसा क्या था तो फिर मेरे से कैझे लोटे में किसे अगरे के पानी मेरे पानी प्लट पानी क्योप्स अध्यल खें प्लूutetल क्यो था अपना प्रिंट्र खराब हो गया चैनली नहीं तो मेरी बदाओ क्यो था तो गनी एक सर नती evaluating यह वो सरय से कह रहे कि आपके खारापानी टीवल का होगा इसलिए मेरे पेत का ना सिस्टम फड़ा अपसा हो गया फिर मैंने बताया मका उसमें नमक जतून डाल दाल दाल था वने आपके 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 ये तो बड़े हुशी की और हची की बात है और ये मैं भी करता हूँ और मैंने बताया ना कि घर की मुर्गी डाल बराबर जो होती है और मेरे घरवाला कोई मेरी दवाउं से को नहीं काता तो तो मैं भी यही कर देता हूँ चुप चाप और मेरी जो पोती है वो तो आती है मेरे पास और अपनी बोतल लाती है कि इसमें नमक जैतून डाल दो तो मैं कि वो पांच साल से जादे की है तो मैं आधी चुटकी उसमें डाल देता हूँ तो रोज आती है कि मेरा बदरा पेट वे ठीक रहता है और मुझे परिशानी नहीं होती वो तो डलवाती है उसको तो आधत पड़ गई तो ये बच्चे शायद आपका नाती और मेरी पोती ये बड़े होके इन उसकों को दरूर आजमाएंगे हमारे बाद इन लोगों को पानी से लोग बहुत फाइदा उठाएंगे और ये आपने एक तरह से अच्छा ही किया कि बच्ची की उसमें डाल दिया वैसे बच्चे ना इस तरह की दवाओं से बचते हैं जो रौ मेटेरियल है और वो टेबलेट उन्हें खिला दो इंजेक्शन लगवा तो यूँ ही लेते हैं और ये इसके आदी नहीं है काश ये लोग आदी हो जाएं तो फिर बहुत सारे रोगों से सरक्षित रह सकते हैं